CARL JUNG ने एक थियरी दी थी पर्सनैलिटी से रिलेटेड, जो कि काफ़ी फेमस उस टाइम पर हुई और उससे ज़्यादा सीटेट के लिए ये फेमस हुई, क्योंकि सीटेट के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन इसके अंदर से आते हैं। तो क्यों ना इस थियरी को ही निपटा लिया जाए। तो दोस्त, मेरा नाम विप्लव सिंह है, आप बैक टू स्कूल चैनल को देख रहे हैं। नीचे कहीं लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, क्लास पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्त, हमारे बैक टू स्कूल के एंड्रॉइड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्योंकि 90% से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके हमारे बैक टू स्कूल की ऐप से आएंगे। मॉक टेस्ट, नोट्स, पीडीएफ सब कुछ आपको मिलेगा। कंचन लता, पूरव मान, प्रभात गर्ग, कीर्ति सचदेवा और कीर्ति किम्मी, इन लोगों ने दो दिन के अंदर सब्सक्रिप्शन लिया है, आप भी लीजिए। तो चलिए दोस्त, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में हमारा पूरा ध्यान रहेगा CARL JUNG की थियरी के ऊपर, और ये थियरी पर्सनैलिटी की थी। तो जब तक क्लासरूम के मेन पेज पर आते हैं, अंदाजा लगाइए ये किस चीज़ से रिलेटेड थी। ये इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट से रिलेटेड थी। CARL JUNG ने इस थियरी के अंदर दो तरीके के लोगों की बात की, एक तो इंट्रोवर्ट लोग और दूसरे आपके एक्सट्रोवर्ट लोग, और इन दोनों को समझाने के लिए उन्होंने एक थियरी का जो है निर्माण किया, और इस थियरी को ही आप जो है इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट या फिर कहें अंतर्मुखी या फिर बहिर्मुखी थियरी बोलते हैं। ये जो अंतर्मुखी और ये जो बहिर्मुखी की जो थियरी है दोस्त, ये बेसिकली आपके पर्सनैलिटी से रिलेटेड है। कई बार आपसे पूछा जाता है कि ये किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये पर्सनैलिटी से रिलेटेड है, आपकी व्यक्तित्व जिसको बोला जाता है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को हमारे जो है वर्तमान समय में जो जुंग का जो ये थियरी है वो अच्छे तरीके से डिफाइन करती है। और वो मैंने क्यों कहा, क्योंकि जुंग ने सामाजिक दृष्टि के आधार पर, अगर आपसे पूछे कि इस थियरी को बांटने का आधार क्या था, तो उसका आधार था सामाजिक दृष्टि। सामाजिक दृष्टिकोण के आधार पर व्यक्तित्व के दो प्रकार बताए, इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट। बाद में तीसरा प्रकार भी बताया, उभयमुखी, जिसके बारे में बात नहीं करनी है हमें। उभयमुखी, जो उभयमुखी होता है दोस्त, उसको एम्बीवर्ट बोला जाता है, एम्बीवर्ट। और इस प्रकार के व्यक्तियों में कुछ गुण अंतर्मुखी व्यक्तित्व के तथा कुछ गुण बहिर्मुखी व्यक्तित्व के होते हैं। तो जो जुंग थे उन्होंने कहा कि कोई भी आदमी या तो इंट्रोवर्ट होगा या कोई भी आदमी एक्सट्रोवर्ट होगा। जो आदमी इंट्रोवर्ट होगा उसकी सब्जेक्टिव सोच होगी, लेकिन जो बहिर्मुखी होगा उसकी ऑब्जेक्टिव सोच होगी।
जो अंतर्मुखी होगा वो एकांतवास में उसको मजा आएगा, लेकिन बहिर्मुखी को सोसाइटी के अंदर रुचि होगी। यानी कि इन दोनों बातों को देखें तो इंट्रोवर्ट हो गया सेल्फ सेंटर्ड और बहिर्मुखी हो गया इंटरेस्टेड इन अदर पीपल। ऐसा क्यों है? दो व्यक्ति आप देखते हैं, एक व्यक्ति खुद के बारे में सोचता है, अकेले रहना पसंद करता है और सेल्फ सेंटर्ड है, उसके विचार, उसका समाज खुद तक ही केंद्रित है। लेकिन दूसरी तरफ एक व्यक्ति है जो अचीव करना चाहता है हर एक चीज को, समाज में रुचि लेता है और उसका व्यक्तिगत दायरा खुद के अंदर नहीं दूसरों के साथ भी है, यानी कि वो दूसरे लोगों में भी बहुत ज़्यादा रुचि लेता है और अकेलेपन से ज़्यादा वो ग्रुप के अंदर रहना पसंद करता है। जो अंतर्मुखी जो व्यक्ति होते हैं दोस्त, उसके अंदर एक चीज़ आपको दिखेगी कि ये आत्म केंद्रित होते हैं, तो इनका सबमिसिव व्यवहार होता है, यानी कि आज्ञा पालन जो है व्यवहार होता है, ये ज़्यादा मुखर नहीं होते। लेकिन जहां पर बात हो एक्सट्रोवर्ट की, ये प्रभुत्वपूर्ण होते हैं, ये डोमिनेंट व्यवहार वाले होते हैं। ये कैसे होते हैं? डोमिनेंट व्यवहार वाले। जो अंतर्मुखी होंगे वो आदर्शवादी होंगे, लेकिन बहिर्मुखी यथार्थवादी होंगे, रियलिस्ट होंगे। जो अंतर्मुखी होता है उसकी चिंताओं के प्रति रुझान होता है, लेकिन बहिर्मुखी चिंता मुक्त होते हैं। अगर लेखन की बात करें तो राइटिंग अच्छी मिलेगी आपको इंट्रोवर्ट की, लेकिन अच्छा भाषण देने वाले मिलेंगे आपको बहिर्मुखी, क्योंकि ज़्यादा लोगों के बीच में जाकर अपने विचार प्रदर्शित करने में या एक्सप्रेस करने में जो एक्सट्रोवर्ट लोग हैं उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो बेटर इन स्पीच आपको एक्सट्रोवर्ट मिलेंगे इंट्रोवर्ट के मुकाबले। और एकदम से तत्काल निर्णय लेने की क्षमता भी एक्सट्रोवर्ट लोगों में ज़्यादा होती है, लेकिन निर्णय देर से लेते हैं अंतर्मुखी लोग। और ये एडजस्टमेंट भी कम करते हैं, इसलिए लचीलेपन का अभाव मिलता है इंट्रोवर्ट में, लेकिन लचीलापन बहुत मिलता है एक्सट्रोवर्ट में। कहीं भी फिट कर दो, कितने भी लोगों के बीच में फिट कर दो, कोई भी सिचुएशन हो, ऑलराउंडर होते हैं। लोगों में ये लोकप्रिय नहीं होते अंतर्मुखी। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था कि इनको आत्म केंद्रित, सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, एकांतवास इससे पसंद होता है और आत्मपरक इनका दृष्टिकोण है। तो ना ज्यादा लोगों से लेना देना और ना ज्यादा लोगों की टेंशन। कहते हैं ना, less people to deal with, less bullshit you will deal with, कहते ना। <laughs> एक आपने सुना होगा ये कि less people you chill with, Less bullshit you deal with. जितने ज़्यादा लोगों के साथ रहोगे उतना ज़्यादा बेवजह की चीज़ें होंगी, तो अच्छा है एकांत में ही रहो। तो ये अंतर्मुखी वाले का दृष्टिकोण है। लेकिन जो बहिर्मुखी होगा वो लोकप्रिय होना चाहेगा, वो फेमस होना चाहेगा। और फेमस कहाँ पर हुआ जाता है? दो लोगों के बीच में फेमस तो नहीं हुआ जाता, काफ़ी लोगों के बीच में हुआ जाता है। और काफ़ी लोगों के साथ कनेक्ट कौन कर पाएगा? जिसकी समाज में रुचि हो, जो दूसरे लोगों में रुचि लेता हो, जिसका ऑब्जेक्टिव दृष्टिकोण हो, सब्जेक्टिव ना हो। ठीक है, तो लोगों में लोकप्रिय होना बहिर्मुखी जो है व्यक्ति पसंद करते हैं। लेकिन आपको एक चीज याद रखनी है कि जो इंट्रोवर्ट होते हैं, जो इंट्रोवर्ट होते हैं वो स्वयं के बारे में अपने विचार रखते हैं बहुत तगड़े, लेकिन जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं उन्हें कहीं ना कहीं जो है दूसरों की हामी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उनका जो व्यक्तित्व है वो दूसरों की सहमति के बिना, दूसरों की हामी के बिना उनकी ईगो सेटिस्फाई नहीं होती। और जो इंट्रोवर्ट आपको लोग दिखेंगे दोस्त, इंट्रोवर्ट लोग जो है ज़्यादा हिंसक भी आपको नहीं दिखाई देंगे, लेकिन जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं उनका रवैया थोड़ा बहुत अंतर्मुखी के मुकाबले थोड़ा सा हिंसक आपको दिखेगा। इसका रीज़न ये है कि ये डोमिनेंट होते हैं बहिर्मुखी, ये चाहते हैं कि ये अपना वर्चस्व स्थापित करे दूसरे लोगों के ऊपर, अपने आप को ये थोड़ा सा स्ट्रोंग दिखाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि समाज में जगह बनानी पड़ेगी तो क्या दिखाना पड़ेगा, वी आर अबव. लेकिन इंट्रोवर्ट को कोई लेना देना नहीं होता कि समाज उनके बारे में क्या सोचता है, एक ग्रुप के अंदर उनकी उनकी क्या प्लेस है, उसका सिर्फ लेना देना होता है खुद से कि क्या मैं अपनी नज़र में खुद के लिए ठीक हूँ। जो वो कार्य भी अपने लाइफ में प्लान करता है वो भी प्लान आउट होते हैं इस चीज़ को ध्यान में रख के कि उसमें मेरा फ़ायदा है या नहीं, है ना। और ये बिल्कुल शांत स्वभाव से काफ़ी देर के बाद से सोच समझकर किसी भी समस्या के बारे में निर्णय लेते हैं, जबकि काफ़ी जल्दी जल्दी में निर्णय लेने वाले आपके एक्सट्रोवर्ट होते हैं। तो इस पूरे अंतर्मुखी और बहिर्मुखी में एक तीसरे प्रकार का भी निकल कर आता है जो मैंने आपको बताया, उभयमुखी। और ऐसे व्यक्तियों के अंदर इन दोनों तरीके के ट्रेट्स पाए जाते हैं। कुछ ट्रेट आपको अंतर्मुखी के दिखेंगे और कुछ ट्रेट आपको बहिर्मुखी के दिखेंगे। तो इस तरीके से ये जो CARL JUNG थे, इन्होंने काफ़ी सुंदरता से, काफ़ी सरलता से हम लोगों को बताया कि व्यक्तित्व जो होता है, पर्सनैलिटी जो होती है व्यक्ति की, वो तीन तरीके से हो सकती है। और इन तीनों तरीकों को उन्होंने अपने अच्छे तरीके से हम सबको समझाने की कोशिश की है। तो ये जो CARL JUNG की थियरी थी दोस्त, ये पर्सनैलिटी से रिलेटेड थी। कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट ये भी आ जाता है कि ये किससे रिलेटेड है, तो ये पर्सनैलिटी से रिलेटेड है। CARL JUNG ने इसको दिया था। अब पर्सनैलिटी की बाकी थियरीज भी आपको करनी पड़ेंगी।
क्योंकि लर्निंग हुआ, पर्सनैलिटी हुआ और इंटेलिजेंस हुआ, ये तीन ऐसे टॉपिक हैं जिनसे आपकी काफ़ी अलग अलग थियरीज सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चंस का बेस बनती हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि अब जो cdp के जितने भी सेशंस ये आपके लिए रिकॉर्डेड वीडियो मैं लेकर आता हूं चैप्टर्स की, इनके अंदर मैं ज़्यादा से ज़्यादा थियरीज आपको करवाऊं ताकि आपका सीटेट का जो है काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी होती रहे। और दोस्त जैसे मैं आप लोगों के लिए तैयारी करवा रहा हूँ सीटेट की, वैसे ही मैंने सुपर टेट की तैयारी करवानी भी शुरू कर दी है। तो आपको जल्दी से क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और ऐप के अंदर भी मैंने एक अलग सेक्शन जो है सुपर टेट का बना दिया है जिसके अंदर चीज़ें डलनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो देरी किस बात की है, सब्सक्रिप्शन ले, अपनी तैयारी को आगे लेकर जाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे उतना ज़्यादा मैं आप लोगों के लिए वीडियोज़ बनाने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर दोस्त।